गांजा शब्द सुना है आपने?
मैं देखिए मैं ज़्यादा इन चीज़ों के बारे में नहीं जानता हूँ।
सुना तो होगा।
हाँ जान सुना तो है शब्द।
आँख बंद करके कहीं पत्थर फेंक दीजिए इस नोएडा के अंदर, वहाँ आपको एक पेडलर मिल जाएगा।
हम्म।
आपकी सरकार कर क्या रही है?
कांग्रेस ने बड़ा कौन सा न्याय कर दिया? कांग्रेस ने तो दिया केवल हमको भागलपुर मेरठ मलियाना हाशिमपुरा। को भी अन्यथा मत लेना क्योंकि थोड़ा सा लाइट कॉन्वर्जेशन है।
सीएनजी 86 हो रही है।
देखिए नहीं नहीं मुझे लगता है कि नहीं मैं मेरे पास
क्या कह रहे हो? मैं तो सीएनजी चलाते नहीं, पेट्रोल में चलता हूँ। गाड़ी कौन सी आपके पास? Amit Shah is second in command, but later on Yogi Adityanath के मन में भी तो आएगा कि I have to be the second in command.
वो एक समय पर पार्लियामेंट के सेशन छोड़ छोड़ के बैंकॉक थाईलैंड तथाकथित रूप से मेडिटेशन करने जाते थे।
हाँ, इसमें पार्टी क्या प्रवक्ताओं को पैसे देती है, उनको फाइनेंस कैसे चलता है? ठीक है, if you are satisfied with this answer on बेरोजगारी, महंगाई and drugs, let us know in comment. Last,
ऐसे चीज़ों पे तो कभी सेटिस्फाई होना ही नहीं चाहिए। तो ईमानदारी से उस गलती को अपनाते हुए उसमें सुधार करो माफ़ी मांगो और जनता के बीच लगे रहो।
तो जोशीमठ पे कब माफी मांगेगी सरकार? बात साल 2002 की फरवरी से शुरू करते हैं। गुजरात में दंगे हो रहे थे और गोधरा से साढ़े छह सौ किलोमीटर दूर पुणे शहर में एक स्कूल का लड़का नेहरू और गांधी को पढ़ रहा था। अब उधर दंगे हो रहे हैं, इधर नेहरू की किताबें पढ़ी जा रही हैं, तो बहक गया, कांग्रेस से प्रभावित हो गया। अच्छा जी, 2007 आया तो कांग्रेस ने राहुल गांधी को अपना महासचिव घोषित कर दिया। राहुल गांधी जैसी पार्टी के महासचिव बने, उन्होंने तुरंत ऐलान किया कि मैं पार्टी का इंटरनल सिस्टम पूरी तरह बदल दूंगा और लीडरशिप और कार्यकर्ता के बीच का जो गैप है उसको भर दूंगा। अब उधर पुणे वाले लड़के की जो है स्कूलिंग खत्म हो गई, स्कूल पास आउट कर लिया, उन्होंने कांग्रेस ज्वाइन कर ली। अब कांग्रेस ज्वाइन की तो पुणे से दिल्ली आए और 615 नंबर की डीटीसी बस पकड़ के 24 अकबर रोड जाना शुरू किया। बातचीत आगे बढ़ती रही, वो प्रवक्ता बन गए कांग्रेस के। तमाम जो एक युवा नेता को चीजें चाहिए वो सब कुछ उन्हें कांग्रेस में उस वक्त मिल रही थी, लेकिन एक चीज दिमाग में खटक रही थी, वो क्या थी वो खुद बताएंगे। लेकिन उसके बाद जब 2017 में राहुल गांधी अध्यक्ष बन गए कांग्रेस पार्टी के, तो उसके कुछ ही दिनों बाद साल 2002 में नेहरू की किताबें पढ़कर कांग्रेस से प्रभावित होने वाले लड़के ने जवानी के दिनों में कांग्रेस छोड़ दी। उसके बाद उसके बाद दिल्ली का दिल्ली की जो आईटीओ रोड है, वहां एक पार्टी का विशालकाय इमारत बनी हुई है। उस इमारत की छाया तले उन्हें लोग कहते हैं कि सत्य का जो है ज्ञान प्राप्त हुआ और उन्होंने उसके कुछ ही दिनों बाद भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली। तब से फिर क्या है भाई, तब से गाड़ी एकदम पांचवें गियर पे दौड़ रही है। तमाम लोग उनको जानते हैं, बड़े-बड़े टीवी चैनल्स पर आप उनको देखते हैं। सबसे पॉपुलर फेस अगर कहें युवा बीजेपी का तो भी गलत नहीं होगा। बीजेपी के विधायकों को कोई जानता हो चाहे ना जानता हो, लेकिन उनको हर कोई जानते हैं। पार्टी ने उन्हें इस वक्त दिल्ली में आईटी सेल और सोशल मीडिया के हेड की जिम्मेदारी दे रखी है और वो खुद को मजहब से मुसलमान, विचारधारा से हिंदू और संस्कृति से भारतीय बताते हैं। क्या मैं ठीक कह रहा हूं शहजाद पूनावाला साहब?
बिल्कुल बिल्कुल।
नमस्कार नमस्कार। तो शहजाद पूनावाला हमारे साथ हैं। शहजाद भाई, सबसे पहले तो वही बात बात करूंगा, वो क्या चीज थी जो खटकी आपको और आपने कांग्रेस फिर छोड़ दी और बीजेपी में आप आ गए?
2017 में आपने जो बात की उस समय पर उनको बिल्कुल एक चांदी का चम्मच लेकर तो पैदा हुए ही थे परंतु उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने की बात हो रही थी।
तो ये बात तो दादा आपको पता थी ना पहले भी।
देखिए ऐसा है कि आपको अपने संगठन के बारे में, आपको अपने परिवार के बारे में बहुत सारी चीज़ें पता होती है, पर इसका मतलब ये नहीं होता कि पहले ही मौके पर आप उसको छोड़ देते हैं, आप उसको मौका देते हैं। एक बड़ी संस्था है कांग्रेस पार्टी, उसमें बदलाव करना इतना आसान भी नहीं है, तो इसीलिए वक्त दिया। और उसके बाद भी जब कुछ नहीं हो पाया, मैं तो एक्टिव पॉलिटिक्स में, सक्रिय राजनीति में एक बहुत कम उम्र से मैंने ज्वाइन किया, पंद्रह की उम्र से। तो मैंने एन एस यू आई मैंने ज्वाइन की थी और उसके बाद फिर एन एस यू आई में काम किया, फिर उसके बाद मेन कांग्रेस में आया।
एनएसयूआई आपने ज्वाइन किया सबसे पहले?
तो लगभग मुझे 10-12 साल हो गए थे और जब मुझे लगा कि 10-12 साल के बाद भी अगर चीज़ें नहीं बदल रही है तो फिर मुझे निर्णय करना था कि या तो आप देश के साथ हो सकते या तो एक परिवार के साथ हो सकते। देखिए, गांधी, नेहरू, टिळक के बारे में पढ़ के हम प्रभावित तो हुए थे, परंतु किसी एक परिवार की नौकरी करने के लिए राजनीति में नहीं गए थे, हम देश की सेवा करने के लिए गए थे। तो देश की सेवा करने का माध्यम एक परिवार की सेवा करने का नहीं होता है।
चलिए अच्छा दादा, ये आपने ट्विटर पे आपने लिखा हुआ है कि प्रभारी in charge social media and IT cell, तो मैं ये इसमें था कि प्रभारी और इंचार्ज तो एक ही चीज़ ना हो गई, या इसका मुझे समझना है कि प्रभारी इंचार्ज क्यों लिखते हैं, और भी लोग लिखते हैं प्रभारी इंचार्ज, तो प्रभारी और इंचार्ज तो एक ही बात है या कुछ अलग है?
नहीं नहीं नहीं, ये प्रभारी या इंचार्ज एक ही बात है, तो मुझे लगता है कि वो ओवरसाइट होगा, परंतु दिल्ली की भारतीय जनता पार्टी की सोशल मीडिया और आईटी का मैं प्रभारी और अगर अंग्रेजी में कहे तो इंचार्ज हूँ। तो ये जिम्मेदारी पार्टी ने मुझे दी राष्ट्रीय प्रवक्ता होने के अलावा, तो इस इसको भी निभाते हैं। और हाँ, आपकी बात सही है, प्रभारी और इंचार्ज एक ही होता है, मैंने उसको ध्यान नहीं दिया, हो सकता है कि मैंने दोनों भाषा में लिख दिया हूँ।
अच्छा, how about your family life, how is it going? घर में आपकी शादी तो हो गई है?
<laughs> नहीं, मैं पूरी तरह से एक प्रचारक की तरह ही हूँ और मैं सिंगल हूँ और मेरा ये पहले से he
हाँ, तो this is a news for your female fan following. हाँ
नहीं, पर मैं उनको निराश भी करूँगा कि मेरा कमिटमेंट बड़ा क्लियर है।
हाँ,
मेरा कमिटमेंट है कि जिस क्षेत्र में मैं आया हूँ, जिस सामाजिक राजनीतिक क्षेत्र में मैं आया हूँ, ये twenty four by seven by three sixty five है। तो मैं ना कोई पर्व मनाता हूँ, ना अपना जन्मदिन मनाता हूँ, ना मुझे कहाँ जाने का शौक़ है, ना वेकेशन करने का शौक़ है, ना थाईलैंड बैंकॉक जाने का शौक़ है, ना कहीं घूमने फिरने का शौक़ है। मेरे लिए बस एक ही चीज़ है कि हमारे जो यशस्वी प्रधानमंत्री जिस गति से, जिस तेज़ी से और जिस कटिबद्धता से देश के लिए काम करते हैं, उसको कम से कम थोड़ा सा हम लोग जो है अनुकरण करते हुए उसके पथ पे चलते रहे।
इस पथ पे चलने के लिए, लेकिन मैं आज जस्ट जानना चाह रहा हूँ, पथ पे चलने के लिए इसमें पार्टी क्या प्रवक्ताओं को पैसे देती है, उनको फाइनेंस कैसे चलता है? <laughs> भाई सुबह से शाम तक आदमी टीवी बैठा है, कभी आज तक पे बैठा है, कभी कहीं बैठा है, सब सारे सवाल तो आप लोग ले रहे हो, मोदी जी तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते नहीं है।
हम्म।
नहीं ऐसे
भाई मोदी जी तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते नहीं, तो सारे सवाल आपको लेने हैं, उसके लिए पार्टी कुछ कर रही है आपके लिए?
प्रेस कॉन्फ्रेंस और मीडिया के साथ मुखातिब होना सबसे आसान काम है। जनता के जवाब देना बहुत मुश्किल होता है भाई, और जनता के पास जाकर मैंडेट मांगना और उस मैंडेट के को बरकरार रखते हुए उस मैंडेट को और भी बढ़ाना, 2014 का मैंडेट 2019 में और बढ़कर आया, तो मुझे लगता है वो ज़्यादा कठिन काम है। परंतु जहाँ तक प्रवक्ताओं की बात है तो देखिए राजनीति में ही खैर वैसे आप कोई एक उसको आप प्रोफेशन की तरह नहीं ट्रीट करते, ये प्योर प्रोफेशन नहीं है। कुछ लोग होते हैं जो प्रोफेशनल्स काम करते हैं पॉलिटिक्स में और उन प्रोफेशनल्स को प्रोफेशनल तरीके से हायर किया जाता है। मान लीजिए कि हमारा आईटी डिपार्टमेंट है, वहाँ पर कोई ग्राफिक डिज़ाइनर होगा या कोई वीडियो एडिटर होगा, उसको तो आप प्रोफेशनल की तरह लोगे क्योंकि वो उसकी रोजी रोटी है, उसको करना है, तो उसको आप प्रोफेशनल बेसिस पे हायर करोगे। पर प्रवक्ता जो होते हैं या जो महासचिव होते हैं या जो पार्टी संगठन से जुड़ते हैं, वो इसमें इसलिए नहीं आते क्योंकि ये मेरा जीने का जरिया है। वो आते हैं क्योंकि उनका एक लार्जर आइडियोलॉजिकल कॉज होता है, वो लार्जर नेशनलिस्टिक कॉज में आते हैं या पार्टी से उनको लगाव है, पार्टी की विचारधारा।
वर्किंग, हाँ कॉफ़ी, हाँ तो मंगवा ली जाए बिल्कुल यार, ये है ना, ठीक है, हाँ मैं देता हूँ, मैं देता हूँ, आप रुकिए।
हाँ चाय मंगवाइए तो, तो चाय तो हमें बहुत पसंद है जी। हाँ
सो ये हमारे जो हैं ये तक के कप्स हैं, एक ब्लैक हो गया एक वाइट हो गया, तो वाइट आपने कुर्ता पहना है, ब्लैक कप चलेगा मुझे लगता है ना, कॉन्ट्रास्ट हो जाएगा।
हाँ हाँ आप मुझे लगता है कि ब्लैक और ब्लैक एंड वाइट आपके नौ बजे का बहुत पॉपुलर शो भी है सुधीर चौधरी जी का, उन्होंने मुझे काफ़ी मदद भी की है और मैं उनका व्यक्तिगत रूप से बड़ा प्रशंसक भी हूँ, तो मैं उनकी हमेशा चीज़ों को फॉलो भी कर, उनका बोलने का तरीका जो है मुझे बड़ा पसंद आता है।
हाँ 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 हाँ
अगर आप देखें तो सुधीर चौधरी जी का कभी आपको ऐसे नहीं क्लिप मिलेगा जहाँ पर वो उत्तेजित होकर बोल रहे हैं, वो बड़ी से बड़ी बात बड़े मीठे तरीके से बोल देते हैं और वो बहुत दूर तक चली जाती है।
हाँ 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 हाँ
तो मुझे लगता है कि वो तरीका सबसे बेहतर होता है अपनी बात को कन्वे करने का।
हाँ
और फिर एक तरीका सुधांशु जी का है, मतलब कि वो बोल पड़ते हैं तो मतलब वंदे भारत एक्सप्रेस ही छूट जाती है।
हाँ। <laughs> But you get a celebrity feel, no? You get a celebrity feel. Like you're sitting with Anjana Om Kashyap, they are the, they are big giants of media industry, they are big anchors, Anjana Om Kashyap, Shweta Singh and Sudhir sir.
हाँ।
They're all big giants. Now you're sharing panel screen with them. It makes you feel like a celebrity.
Celebrity feeling तो देखिए ऐसा है कि हमारी तो कोई कमाई हुई सेलिब्रिटी नहीं है, ये हमारा जो भी है ये पार्टी की वजह से है, तो इसका अंततः श्रेय जो है पार्टी को जाता है और प्रधानमंत्री जी को जाता है।
Hmm. हाँ.
उनके हम एक तरीके से सिपाही बनकर आते हैं तो लोग हमें जानते हैं, लोग हमें पहचानते हैं, वरना हमें कौन जानता पहचानता है।
हाँ. हाँ. ठीक है, ये समर्पित कार्यकर्ता की भाषा आप बोल रहे हैं ना?
नहीं नहीं, ये मेरा देखिए आप कह सकते हैं, परंतु ऐसा भाव होना चाहिए, आपको उतना कमिटमेंट होना चाहिए, वरना आपको नहीं करना।
हम्म। You wanted to pursue a political career, that's why you joined BJP, na?
अपने ओन पॉलिटिकल करियर के तो बात खैर वो तो सभी लोग चाहते हैं, आकांक्षा होना वो तो अच्छी बात है, परंतु इससे ज़्यादा अगर आपको समाज को कंट्रीब्यूट करना है, अगर आपको देश को कंट्रीब्यूट करना है, तो किसी तो संगठन में आप जाकर ही तो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं।
Hmm. And what about the ideology?
आइडियोलॉजी आज नेशन फ़र्स्ट, सबका साथ सबका विकास, इसमें क्या गलत हो सकता है? जो अत्यंत गरीबी है एक परसेंट से कम हो चुकी है आज।
हम्म। चलिए मैं राशन वाले मुद्दे पे मैं आऊँगा, बट उससे पहले will switch to Rahul Gandhi Bharat Jodo Yatra. It is the major event of opposition.
हम्म
बहुत दिनों बाद विपक्ष, ये आप नहीं मना, अब आप जो भी आप उसके बारे में बोलेंगे वो तो आपके शब्द होंगे, लेकिन उससे पहले मैं बस ये कहूँ कि विपक्ष के अंदर बहुत दिनों से जो खामोशी थी, अब एटलीस्ट एक जो मेजर इवेंट विपक्ष की ओर से हो रहा है in order to make a मजबूत अपोजिशन, वो भारत जोड़ो यात्रा है जनाब।
हम्म।
आपको लगता है ऐसा?
देखिए, मैंने तो हमेशा प्रशंसा की है राहुल जी की। मैंने कहा कि पहले तो विदेश छोड़कर भारत में कोई दौरा करता है और कोई परिश्रम का परिचय देता है तो इसकी तो प्रशंसा खुल खुल के होनी चाहिए।
हम्म। हाँ।
भूरी भूरी प्रशंसा मैंने की है।
हम्म।
और कोई व्यक्ति विदेश का दौरा छोड़कर, बैंकॉक थाईलैंड का दौरा छोड़कर अगर वो केरला और उत्तर प्रदेश का दौरा कर रहा है तो मुझे निश्चय बिल्कुल गए हैं।
हम्म। नहीं, बैंकॉक थाईलैंड कब गए? कब गए बैंकॉक थाईलैंड कब गए राहुल गांधी?
वो एक समय पर पार्लियामेंट के सेशन छोड़ छोड़ के बैंकॉक थाईलैंड तथाकथित रूप से मेडिटेशन करने जाते थे और गए हैं, और जाते भी, उसमें कोई शर्म की बात नहीं है।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
उन उसमें उनको कांग्रेस वालों को खामखा एम्बेरसमेंट होता है। वो बार बार आते हैं, उनके प्रवक्ता चीखते रहते हैं, सुप्रिया श्रीनेट खासकर, वो चीखते हैं आपको राहुल गांधी से, अरे भाई अगर आप राहुल गांधी से इतने एम्बेरस्ड है तो मत रखिए उनको लीडर, आप हटा दीजिए, कोई अच्छे लीडर को ले आइए।
हाँ। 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 हम्म। मुझे मुझे ये बताइए कि कांग्रेस आपने छोड़ी, कांग्रेस कोई छोड़ता है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी कोई भी छोड़ता है तो ये रहता है भाई लाइक माइंडेड पार्टीज में ही ज्वाइन है।
हम्म
आपने बताया कि बीजेपी की ज्वाइन करने से पहले आपने बहुत कुछ एनालिसिस किया तब आप आए, लेकिन एक मुसलमान के नाते से भारतीय जनता पार्टी कहाँ वफा करती है मुसलमानों से? शहनवाज हुसैन को देख लीजिए, तीस साल हो गए राजनीति में, आडवाणी ग्रुप के मेन हिस्सा थे, अब एक एक चीज उन्होंने अपने जीवन की लगा दी भारतीय जनता पार्टी में, आज कहाँ खड़े हैं?
हम्म हम्म
मुख्तार अब्बास नकवी, क्या वो जो मैं ये कह रहा हूँ कि जो वो डिजर्व करते हैं क्या उन्हें मिल रहा है?
हम्म
गिना चुन के बड़ी मुश्किल से मोहसिन रजा थे यूपी वाले, जो वो भी अब मंत्री नहीं रहे, तो हाउ डिड यू सी कि भाई मेरे को यहाँ वफा मिलेगी भारतीय जनता पार्टी में?
हम्म हम्म।
कैसे भरोसा ये जागा बीजेपी से आपका?
आपका कहना यह है कि एक मुसलमान का नेतृत्व क्या केवल एक मुसलमान कर सकता है?
हम्म। हाँ।
इस देश में मुसलमान वर्ग का नेतृत्व केवल मुसलमान कर सकता है? अगर यह परिकल्पना थी तो मेरे बाप दादाओं को पाकिस्तान चुन लेना चाहिए था।
हाँ। हाँ।
भारत में रहकर गलती की।
हम्म।
हमने तो भारत में रहने का चुनाव ही इसलिए किया।
हाँ।
आप लोग तो चांस से हैं, हम तो चॉइस से हैं।
हम्म।
हम लोग चॉइस से इसलिए है क्योंकि हमारी सोच ये कतई नहीं थी कि मुसलमान ही मुसलमान का सेपरेट इलेक्टोरेट माइंडसेट वाला यहाँ पर निज़ाम। मेरे व्यक्तिगत हित के लिए यदि मैं देखूं तो फिर अगर उस प्रकार से देखना है तो फिर तो मुझे बताइए कि कांग्रेस की आप बात कर रहे हैं ना भाई साहब, उन्नीस सौ तिरासी के बाद, 1982-83 के बाद, I subject to correction, Congress party ने जम्मू कश्मीर जो मुस्लिम बाहुल स्टेट है उसको छोड़कर कौन से स्टेट में मुस्लिम सीएम दिया है? अच्छा चलिए वो छोड़िए, अपना राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन से मुसलमान को बनाया पिछले 40-50 वर्षों में? अच्छा वो छोड़िए, प्रधानमंत्री किससे मुसलमान, किस मुसलमान को बनाया है? कांग्रेस ने बड़ा कौन सा न्याय कर दिया? कांग्रेस ने तो दिया केवल हमको भागलपुर, मेरठ, मलियाना, हाशिमपुरा।
कांग्रेस ने दिया नेल्ली।
मंत्री तो बना देते हैं कम से कम वो।
अच्छा बताइए, देखिए ऐसा है,
आप लोग तो मंत्री भी नहीं बनने दे रहे हैं किसी को।
मेरा मंत्री बनना क्या ज़्यादा जरूरी है या समाज का कल्याण होना ज़्यादा जरूरी है?
तो समाज का कल्याण हिंदू ही करेगा, मुसलमान नहीं कर सकता है।
यही तो मैं कह रहा हूं। और अगर वो व्यक्ति इतना काबिल होगा तो वो चुनाव भी जीत लेगा, चुनाव जीतेगा तो भाई अपने आप उसको जो मिलना है वो मिलेगा पार्टी में, क्यों नहीं मिलेगा?
मतलब muslim युवाओं के लिए बीजेपी में अगर पॉलिटिक्स वो ज्वाइन, पॉलिटिकल करियर अगर वो बनाना चाहते हैं तो they have a good scope in BJP.
बहुत अच्छा स्कोप है। और मैं आपको बताता हूं कि अब बताइए, हमने जम्मू कश्मीर से राज्यसभा भेजा है गुलाम अली जी को, जो कि वहां के गुजर समाज से भी है, पिछड़े समाज से भी है। ऐसे व्यक्ति को प्रतिनिधित्व कब दिया है कांग्रेस पार्टी ने? कांग्रेस पार्टी ने एक बार किसी ने बोला था, मतलब अन्यथा मत लेना क्योंकि थोड़ा सा लाइट कॉन्वर्जेशन है, एक कांग्रेस के ही नेता ने बोला था कांग्रेस के नेतृत्व से कि मांगा मुसलमान दिया सलमान। इनके लिए कौन है नेता? इनके सलमान खुर्शीद है। अब सलमान खुर्शीद को यदि आप मानते हैं कि ये मुसलमानों के बड़े रहनुमा हैं, तो बताइए, मुझे लगता है कि ये जरा अन्याय है। मैं बड़ा खुश हूँ कि भाई मेरा प्रतिनिधित्व कोई भी वर्ग का व्यक्ति करे, कोई भी जन जात धर्म का व्यक्ति करे, पर वो मेरी मूलभूत समस्याओं का निदान करे, उसमें मुझे ज़्यादा दिलचस्पी है, ना कि वो कौन सी जात या धर्म से आता है।
सही बात है। तो महंगाई का निदान कर दिया बीजेपी ने, बेरोजगारी का तो बहुत तगड़ा कर दिया, और ड्रग तो भारत में है ही नहीं।
देखिए ऐसा है, अब महंगाई की बात करते हैं। मैं
एक बस एक बात मैं बोलूँगा, ये मत बताइएगा कि महंगाई क्यों बढ़ रही है। मैं जानना आपसे ये चाहूँगा कि बीजेपी महंगाई रोक क्यों नहीं पा रही है।
भारत के अभी पिछले कुछ वर्षों में हमने दो बड़ी चुनौतियां देखी है। मैं कहता हूं कि ये दो चुनौतियां यूपीए के काल में नहीं थी, फिर भी यूपीए में दस साढ़े दस फीसद की इन्फ्लेशन आम तौर पर रहती थी। पिछले लास्ट दो वर्षों में 2012 से 14 तक तो 11-12 परसेंट तक भी इन्फ्लेशन गया है।
कोविड आया 19 में, यूक्रेन वॉर शुरू हुआ 22 में, हाँ मतलब 20, मतलब लास्ट 19, और ठीक है हमारे यहाँ इंडिया में 20 में आया वो, और यूक्रेन वॉर शुरू हुआ 22 की स्टार्टिंग में।
नहीं, कोविड आया 20 में, 20 में, हाँ हाँ।
What about from 14 to 2019 end?
आप मुझे बताइए ना कि कौन से चीज़ की आप महंगाई की आप जो बात कर, आपको तो इलेक्ट्रिक व्हीकल ले लेनी चाहिए।
सही दे रहे हैं एट्टी, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल भी ज़्यादा सस्ता नहीं दे रहे हो आप लोग।
इलेक्ट्रिक व्हीकल,
नितिन गडकरी जी आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकिन सस्ता तो दो, रीजनेबल तो दो।
इलेक्ट्रिक व्हीकल पे देखिए हर आ, हर स्टेट को भी नहीं, मुझे तो लगता है आगे जाते हुए देखिए,
सीएनजी 86 हो रही है, क्या कह रहे हो? मैं तो सीएनजी चलाते नहीं, पेट्रोल में चलता हूँ।
नहीं नहीं, मुझे लगता है कि नहीं, मैं मेरे पास वैसे एक गाड़ी है वो इनोवा है, परंतु देखिए मैं आपको बता नहीं, इसमें एक चीज़ है कि मैं इस चीज़ का बड़ा पक्षधर हूँ कि आगे जाते हुए खासकर आप और मेरी जो एज के लोग हैं, हम लोगों को पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर ज़्यादा से ज़्यादा शिफ्ट करना चाहिए।
गाड़ी कौन सी आपके पास? वो तो पेट्रोल से चलेगी, सीएनजी तो लगती नहीं उसमें।
हाँ, ये मैं ज़रूर कहूँगा कि हर प्रदेश में प्रयास करके पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बढ़ाया जाए। मैं दिल्ली में रहता हूँ, मुझे बड़ी तकलीफ होती है। मेट्रो तो केंद्र सरकार ने दे दिया, डीटीसी बस नहीं खरीद रहे हमारे मुख्यमंत्री जी, अब वो खरीदने जाते तो भ्रष्टाचार कर देते हैं।
हाँ हाँ,
तो वो डीटीसी बसेस अगर ज़्यादा होती तो मैं भी निश्चित रूप से ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक ट्रांसपोर्ट का ही इस्तेमाल करता और सबको करना चाहिए।
यूपी में बहुत ज़्यादा है ना, यूपी में बहुत ज़्यादा है।
नहीं, उत्तर प्रदेश, आप देखिए उत्तर प्रदेश और दिल्ली की आप तुलना
खाली गाजियाबाद को कर लीजिए, नोएडा ले लीजिए खाली,
जी मुझे लगता है कि फेज़ वाइज और स्टेज वाइज इन चीज़ों पे काम चल रहा है, प्रयत्न चल रहा है। आ, हाँ, ऐसा नहीं कहूँगा कि
बट गति कम है। चल रहा है ये मैं आपकी बात मानता हूँ, मगर दूसरी आप मेरी मान लीजिए कि गति कम है जिस हिसाब से गति होनी चाहिए।
देखिए आप तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश से आते हो, मैं उधर बहुत रहा हूँ, काम किया है। एक समय ऐसा था कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में पाँच बजे घर पे ताले लगा के बेटियां घर के अंदर बैठी थी। ये भी काल हम देखते हैं।
बाबा बात हो रही है, बात हो रही है ट्रांसपोर्ट की, आप लोग अब ले गए अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट में ना कि हमने कानून बढ़िया कर दिया, हम उसकी बात करेंगे।
और अरे भाई नहीं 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 नहीं, अरे ट्रांसपोर्ट में जब घूमोगे तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के साथ पब्लिक सेफ्टी भी तो चाहिए ना।
हाँ
पब्लिक ट्रांसपोर्ट में कब घूमोगे? जब पब्लिक सेफ्टी होगी।
हाँ,
अब पब्लिक सेफ्टी आ चुका है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी आ रहा है, वहाँ पे निवेश भी आ रहा है उत्तर प्रदेश में। और जिस प्रकार से योगी आदित्यनाथ जी काम कर रहे हैं, मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाने की राह पर वो अग्रसर है।
उसका तोहफा क्या मिलेगा उनको पार्टी की तरफ से? क्यों पूछ रहा हूँ ये बात वो बता देता हूँ, बाद में पूछने वाला था। एक क्या ना, एक एक बात थी, भारत जोड़ो यात्रा की बात चल रही है कि भाई इसका फ्यूचर क्या है, कांग्रेस का फ्यूचर क्या, यात्रा के बाद कांग्रेस का फ्यूचर क्या है। तो भारत जोड़ो को तो छोड़ो, तो बीजेपी के सामने आज कांग्रेस कहीं स्टैंड कर नहीं पा रही है। मैं कह रहा हूँ बीजेपी का फ्यूचर क्या है, what after Modi, what after Modi, who's after Modi, who's after Amit Shah? Amit Shah is second in command, but later on Yogi Adityanath के मन में भी तो आएगा कि I have to be the second in command in the coming year.
अरे वो स्थान अब खाली कहाँ है?
आने वाले समय में ना होगा, 2027 तक प्रधानमंत्री खुद बोले कि 75 वर्ष की आयु में राजनीतिक संन्यास लिया जाएगा।
तो देखिए ऐसा है कि देखिए आपके और मेरी, आपकी भी शादी नहीं हुई, आपके बच्चे बच्चे तो नहीं हैं।
हाँ ना, अभी कहाँ,
हाँ, तो आपकी माँ आपको समझाएंगी कि जो बच्चा पैदा नहीं हो ना बेटा, उसका मुंडन नहीं करते अभी। तो कैसे नहीं मुंडन नहीं करेंगे हम?
अरे क्या है, नहीं तैयार नहीं, मुंडन उसका भले ही ना करें लेकिन नाम उसका सोचने लगते हैं पहले से, पहले से ही बात शुरू हो जाती है कि पहले से ही बात शुरू हो जाती है कि नाम क्या रखा जाएगा, तो नाम क्या रखा जाएगा आप बताइए।
चलिए एक चीज़ तो मुझे खुशी है, ए, एक बात के लिए तो मैं आपको हार्दिक धन्यवाद दूंगा कि आपने ये तय कर लिया है कि 24, 29 और उसके बाद 34 में भी सरकार तो भाजपा की बनेगी, अब प्रधानमंत्री कौन बनेगा केवल इस पे फाइट है। और मैं बार बार आपसे कहना चाहता हूं, प्रधानमंत्री कूट कूट के, नड्डा जी कूट कूट के, अमित शाह जी कूट कूट के हमें ये भाव डालते हैं कि आप किसी के सरकार नहीं, आप सेवक हो।
हम्म,
हम हाँ, सत्ता में काम करने का मौका जनता ने दिया है, जनता ने मौका दिया है तो इस मौके को बड़ी विनम्रता से भुनाना नहीं है, इसमें इसमें सेवा करनी है, सेवा भाव से आप जाओ और जहां पर गलती होती है तो ईमानदारी से उस गलती को अपनाते हुए उसमें सुधार करो, माफ़ी मांगो और जनता के बीच लगे रहो।
हाँ हाँ बुनाओ, हाँ फिर तो एक हाँ तो जोशीमठ पे कब माफी मांगेगी सरकार?
मुझे लगता है कि जोशीमठ का जो विषय है उसको ब्लैक एंड वाइट तरीके से नहीं देखा जा सकता कप्स की तरह। उसमें एक विस्तृत वहाँ पे बहुत लंबे अरसे से मुझे तो बताया गया है कि 70-80 के दशक से भी रिपोर्ट्स थी, वहाँ की कुछ प्राकृतिक कारण भी है, वहाँ पे और भी कारण है, तो उस पर जो भी है। अब मैं बहुत जाता हूँ, मेरी आस्था भगवान में ज़रूर है और मैं मंदिर भी जाता हूँ और मैं मंदिर में जाकर दर्शन भी लेता हूँ और प्रार्थना भी करता हूँ देश कल्याण के लिए।
आप मंदिर जाते हैं सर? आपकी आस्था है मंदिर में? तो आपकी आस्था को कोई ठेस पहुंचाएगा आपको दुख तो होगा।
बोलेंगे आप उसके लिए ना, आवाज़ तो उठाएँगे अपनी,
अब देखिए, आस्था को ठेस,
आप आवाज़ उठाएँगे अपनी आस्था को अगर आपकी ठेस पहुंचेगी तो नहीं।
बिल्कुल आस्था को ठेस पहुँचे, नहीं, जोशीमठ पे बिल्कुल बोल रहे हैं।
तो जोशीमठ पे क्यों नहीं बोल रहे हैं आप? क्यों बीजेपी बिल्कुल नहीं बोल रही है जोशीमठ?
नहीं, आप तो फिर शायद आप अपनी ही चैनल,
नहीं, मैं बिल्कुल देख रहा हूँ, लेकिन वो जो सर बोलना इज़ नॉट एवरीथिंग ना, कि बोल दिया और बात खत्म हो गई सर।
देखिए मुझे आप बताइए कि जिस पार्टी की
शंकराचार्य जी महाराज जो खुद मतलब परम पूजनीय उनको संबोधित किया जाता है हिंदू धर्म में, शंकराचार्य शब्द यूज़ करने से पहले ही, वो इस बात को कह रहे हैं कि हमें तो भरोसा है सरकार के ऊपर, हमें तो भरोसा था कि सरकार सब चीज़ें देख रही होगी, सरकार के डिपार्टमेंट देख रहे होंगे, लेकिन कोई इस सवाल का उत्तर देने कोई तैयार नहीं है कि ये हो क्यों रहा है, सब अपनी अपनी थ्योरी लेके बैठे हैं।
हम काम कर रहे हैं, बोलने के लिए तो ऐसे विशेषज्ञ हैं ही।
मुझे तो ये लग रहा है कि बीजेपी बोलना भी अभी शुरू करी है, काम भी अभी शुरू किया है, क्योंकि ये जो मुद्दा है सर, डेढ़ साल पहले उन घरों में दरार आ गई थी उत्तराखंड में, वहाँ भी तब बीजेपी की सरकार थी, केंद्र में तो सरकार थी ही, तो this is not really fair ना, बीजेपी से वी कैन नॉट एक्सपेक्ट कि वो इस तरह के विषयों पर इतना ढिलाई करेगी।
देखिए देखिए मैंने धामी जी की बातों को बड़े गंभीरता से सुना है। वहाँ पे हमारे मुख्यमंत्री जो निरंतर वहीं पर है और काम भी कर रहे हैं लगातार। इसके पीछे जो भी प्राकृतिक और बाकी के कारण हैं उस पर अध्ययन, देखिए मुझे लगता है कि
मैन मेड है सर, प्राकृतिक नहीं है। I just want to correct you on this sir, I can not buy this, it's it is man made sir, it is man made.
ये ये तो मुझे लगता है कि आप और मैं दोनों एक बात मानेंगे कि जो फाइनली विशेषज्ञ कहते हैं उस बात को मानना चाहिए ऐसे विषयों में।
ठीक है।
तो जो भी विशेषज्ञ कहते हैं उसके आधार पर पहले तो उस वहाँ के लोगों का बचाव करना, उनको रिहेबिलिटेट करना, उनकी ज़िंदगियों को फिर से संवारना, निखारना, हम दोनों के लिए काम करते हैं।
हम्म
हम ये देखकर नहीं करते कि भाई आपने हमें वोट दिया है तो काम होगा, नहीं करते तो नहीं।
तो जो लोग जो लोग जो लोग drugs सप्लाई कर रहे हैं भारत में, उन्होंने प्रधानमंत्री जी को वोट दिया था कि नहीं दिया था?
पकड़ने वाले भी तो हम ही हैं।
किसको पकड़ लिया आपने?
आप कहाँ की न्यूज़ रिपोर्ट बता रहे हो?
अभी बता लीजिए, दुनिया भर की हर थोड़े दिन में रिपोर्ट आती है। गुजरात नहीं, गुजरात के गुजरात में गुजरात के एक बड़े व्यापारी हैं और उनको सभी जानते हैं, और बीते सालों में उनका ग्राफ ऐसा ऊपर गया कि वो दुनिया के थर्ड रिचेस्ट बन गए हैं।
कहाँ पकड़ी गई बताइए, कहाँ पकड़ी गई? तो बता, एक सेकेंड। हम्म हम्म देखिए,
I don't have a problem with that that is becoming the richest one और not. I have a problem that उनके एरिया के अंदर जो कुछ इस तरह की इलीगल चीज़ें हो रही हैं।
पकड़ा किसने उसको, उस drugs को पकड़ा किसने, वो बताइए पहले, दर्शकों को बताइए।
चलिए वहां पकड़ लिया, ठीक है, ठीक है, तो वहां आपने पकड़,
अब मेरी एक बात, मेरी बात सुन, मेरी, आप ये सोचिए कि पंजाब से ड्रग नहीं आ रहे, पंजाब में drugs नहीं आ रहे और पकड़ा नहीं जा रहा है, तो वो वितरण उसका पूरे देश में होता है। तो वहां की सरकार को आपको ये पूछना चाहिए, bhagwant mann जी अगर अगले इंटरव्यू में आ जाए तो bhagwant mann जी से जरूर पूछेगा कि भाई साहब जैसे drugs गुजरात में पकड़ा जा रहा है, आपके वहां पे क्यों नहीं पकड़ा जा रहा पुलिस के?
मतलब आप ये कह रहे हैं कि आप ये कह रहे हैं, हाँ हाँ, हमने उनसे तो पूछा जाएगा बिल्कुल।
जहां पुलिस को बग्गा जी के पीछे लगा रखा है, कुमार विश्वास के पीछे लगा रखा है।
Switching to a different topic sir, we are we are we are we are switching to Delhi police, this is not the topic. Topic is drugs. What are you doing on drugs?
Drugs पे देखिए, मुझे लगता है कि आप अगर आंकड़े भी उठाकर देखें,
गांजा शब्द सुना है आपने?
मैं देखिए मैं ज़्यादा इन चीज़ों के बारे में नहीं जानता हूँ, हाँ जान सुना तो है शब्द।
सुना तो होगा। आंख बंद करके कहीं पत्थर फेंक दीजिए इस नोएडा के अंदर, वहां आपको एक पेडलर मिल जाएगा।
हम्म
आपकी सरकार कर क्या रही है?
अच्छा, ये सूचना यदि आपके पास है,
हाँ, ये सूचना पुलिस के पास भी है, कुछ नहीं कर पा रही पुलिस, मैं बता रहा हूं आपको।
अच्छा देखिए मैं आपको बता सकता हूँ एक बात कि 2014 के बाद आप सारे तरीके के जो drugs हैं और जो बड़े ड्रग पेडलर्स और उनके नेक्सस है, उनका मेरे पास आंकड़ा एग्जैक्ट नहीं है, मुझे अगर जानकारी होती तो मैं आंकड़ा लेकर आता।
हम्म हम्म
पर अभी पार्लियामेंट में इसको रखा गया है इस विषय को।
उसमें वृद्धि हुई है क्योंकि आज और भी कठोरता से हम कार्रवाई करते हैं। उल्टा हमने इसका कानूनी इंफ्रास्ट्रक्चर भी और सशक्त किया है ताकि ड्रग पेडलर्स, जो ड्रग पेडलर्स भी है, जो ड्रग माफिया भी है, उस पर क्रैकडाउन हो सके। और इसीलिए इसी का परिणाम स्वरूप आपको जो बड़े बड़े देश में सुनाई देते हैं कि ये ड्रग रैकेट पकड़ा गया, ये ड्रग हॉल किया गया, इतने करोड़ों का drugs पकड़ा, तो वो इसी की बदौलत ज़्यादा drugs पकड़े जा रहे हैं, ज़्यादा लोगों को सजा मिल रही है। और अगर आप फिर भी कह रहे हैं कि drugs, हाँ
तो बेसिकली इसमें ठीक है, I wind up this, I wind up this. Basically इसका मतलब ये हुआ, जुर्म लगातार होता रहेगा, सरकार कोई भी बने, बीजेपी होगी तो थोड़ा कम कर देगी, लेकिन होता रहेगा। अब देखने वाले दर्शक अपने बच्चों का खुद ध्यान रखें, बीजेपी नहीं उसको पकड़ पाएगी, यही तो मतलब हुआ सर।
नहीं, मुझे लगता है कि
मतलब सौ में से हम नब्बे किलो तो पकड़ लेंगे, लेकिन दस किलो फिर भी आएगा, हम नहीं कर सकते उसमें कुछ।
देखिए इसमें एक ऐसा भी दृष्टिकोण है कि drugs जो है वो केवल एक कानूनी अवैध कार्य नहीं है, ये एक सामाजिक विषमता का भी और सामाजिक एक विषय भी है। drugs क्यों होती है, drugs किस प्रकार से युवाओं में फैल रहा है, इसके लिए समाज को भी कानून के साथ काम करना पड़ेगा, हाथ से हाथ मिलाते हुए।
बेरोजगारी पे क्या कर रहे हैं सर?
बेरोजगारी पे तो मुझे लगता है,
बहुत शॉर्ट में बता देंगे बेरोजगार, क्योंकि आंसर हम लगातार, आप वही सेम ही आंसर है, इस पर क्या बताएंगे आप? कुछ नहीं है बताने के लिए, ना महंगाई ना बेरोजगारी पे, वही रिपीटेड आंसर है, वही उसी से आप मेरे को मेरे को बहला दोगे, मैं चुप हो जाऊंगा, इंटरव्यू खत्म हो जाएगा, जवाब तो कुछ है नहीं इसका।
देखिए देखिए मुझे लगता है इसमें दो तरीके से मैं इसको आंसर देना चाहूँगा। एक तो ये है कि बेरोजगारी के लिए हमारा पीएलएफएस डेटा आप देख लीजिए, आप डेटा देखिए ईपीएफओ का, जो ईपीएफओ
मैं डेटा देख रहा हूँ सड़क पे खड़े आदमी का जो बेरोजगार घूम रहा है, मैं इतना कहाँ पहुंच कर पाऊंगा सर?
बिल्कुल आप देख रहे हैं, ये डेटा देखा, मेरे पास वीडियो भी है, फोन दिखा सकूं तो मैं दिखा देता हूं आपको।
हाँ,
आज का युवा अपने आप को जॉब सीकर के रूप में नहीं देखता, जॉब गिवर के रूप नहीं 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 एक नहीं नहीं स्टार्टअप के, मेरे भाई राहुल, मैं डेटा वाला आदमी हूँ, मैं डेटा और आंकड़े के साथ इसलिए बात करता हूं क्योंकि आंकड़ा अंश होता है सत्यता का एक तरीके से।
नौकरी नहीं है तो इसलिए बहका दे रहे हैं आप लोग स्टार्टअप के नाम पे, नौकरी दे नहीं रहे हैं। हाँ हाँ,
2014
यदि आंकड़ा खुद सकते हो तब
आपके यहाँ तो फैक्ट चेक की बड़ी टीम भी है, इंडिया टुडे फैक्ट चेक करती रहती है हर चीज का।
मान लेते
714 स्टार्टअप थे 2014 में, 714 under the most renowned economist Manmohan Singh, and today it is more than 86,000। देश के हर जिले में एक स्टार्टअप है। यही नहीं, चार यूनिकॉर्न, मतलब कि जो स्टार्टअप बिलियन डॉलर बन जाती है तो चार यूनिकॉर्न पिछले 60 वर्षों में। आज आप देखिए 8 वर्षों में मुझे लगता है 2021 का आंकड़ा जो मेरे पास है तिरपन है, और 2025 तक जो अनुमान है उसका अनुमान है 250 यूनिकॉर्न इस देश में होंगे। अब मुझे बताइए एक बात, ढाई, अगर आपके देश में 50-60 यूनिकॉर्न हो रहे हैं, अगर आपके देश में 86,400 से ज़्यादा आपके स्टार्टअप हो रहे हैं, नौकरी नहीं मिली है क्या लोगों, नौकरी नहीं है क्या लोगों के पास उसमें? देखिए मजाक उड़ाना, ये चीज़ें बोलना।
नहीं, ठीक है, ये बात ठीक है आपकी, ये बात ठीक है, बट
अच्छा अच्छा, आपने महंगाई की बोली बात, मैं एक चीज़ तो भूल ही गया।
हाँ
अब अगले इसमें मैंने आपको bhagwant mann तो बुलाना ही है आपको, एक जयराम रमेश को भी बुलाना।
हम्म हाँ,
क्यों?
बताइए किसानों को कितना प्रताड़ित किया जा रहा है, इनपुट कॉस्ट बढ़ाया जा रहा है, आप तो उनको मार रहे हैं, सरकार उनको खत्म कर रही है, राहुल गांधी का वक्तव्य है ना।
हम्म हम्म
और तीन रुपए डीजल पे किसने बढ़ा दी हिमाचल में? आपने टोपी भी पहनी है, आपको तो थोड़ा और ज्यादा संवेदना होनी चाहिए।
हम्म
जब पूछा गया कि भाई साहब सुक्खू जी ने तो आके पहले ही दिन पर तीन रुपए बढ़ा दिए डीजल के, तो बताइए इसका जवाब क्या है?
हम्म हम्म
किसानों पे मार, बहुत हुआ प्राइस राइस का वार।
हम्म
तो बोलते हैं मुझसे मत पूछिए, जाकर वो मुख्यमंत्री से पूछिए। ये जयराम रमेश है, तो उनको जरूर बुला के पूछना कि तीन रुपए जो डीजल के बढ़ा है उससे क्या महंगाई कम हुई है या किसानों का फायदा हुआ है।
हाँ।
और वो बोल सकते हैं कि वो हमने किया तो चमत्कार, बीजेपी करे तो गुनहगार।
ठीक है, if you are satisfied with this answer on बेरोजगारी, महंगाई and drugs, let us know in comment. Last,
ऐसी चीजों पे तो कभी सेटिस्फाई होना ही नहीं चाहिए। जनता कभी सेटिस्फाई ना हो मेरी बातों से, क्योंकि जब सेटिस्फाई नहीं होगी तभी तो वो आकलन करेगी कि कांग्रेस क्या करती थी, बीजेपी क्या कर सकती है और किसमें आस्था रखनी है कि वो आगे भी काम करेंगे।
हाँ हाँ हम्म ठीक है, you have that. Last के साथ मैं बस बात अपनी खत्म कर रहा हूँ।
हम्म आखिरी के लिए ब्रह्मास्त्र बचा के रखा है।
लास्ट इससे कर लेते हैं कि नहीं ब्रह्मास्त्र क्या, मैं तो बस ये जानना चाह रहा था आप गर्लफ्रेंड है आपकी?
हाँ
नहीं।
नहीं, मेरी कोई गर्लफ्रेंड, हाँ एक गर्लफ्रेंड है, एक महबूबा है।
हाँ
भारत को मैं अपनी महबूबा मानता हूँ और मैं लगातार भारत के लिए क्या कर सकता हूँ, मेरा ट्वेंटी फोर सेवन कमिटमेंट मेरे देश और मेरे पार्टी की तरफ।
हम्म हम्म so this is the clear cut answer for all your female fan followers.
हाँ, क्लियर कट आंसर ही समझ के चलिए इसको।
हाँ, क्योंकि है आपकी फैन भाई साहब, मैं ट्विटर पे देख रहा था खूब लड़कियां जो है एक्टिव रहती हैं, इन्वॉल्व होती हैं आपके कमेंट्स में और ट्वीट्स पे shehzad poonawalla को लेकर के।
मैं सबको अपनी बहन के रूप में देखता हूँ और मुझे नहीं नहीं, मैं सच में कहता हूँ कि मुझे तो इसमें देखिए, मेरा कमिटमेंट केवल देश है और मेरी पार्टी है।
हाँ अरे यार <laughs> ये कोई बात होती है क्या? हाँ हम्म हम्म हम्म
मैं सुबह उठता हूँ तो पार्टी के बारे में, देश के बारे में सोचता हूँ, रात को सोता हूँ तो मेरा आखिरी थॉट वही होता है। तो इसके बीच में और कोई समय मिलता नहीं किसी और चीज़ के लिए।
ठीक है, अंतिम सवाल, आपने बात करी कि तेजस्वी यादव को नौकरी कौन देता अगर लालू यादव पिता ना होते।
जी। हम्म।
jay shah भैया क्या कैसे पहुंचे bcci में? सोलह सोलह घंटे पढ़ाई करनी पड़ती है bcci का सेक्रेटरी बनने के लिए, तब जाके कोई बनता है, ऐसे नहीं बन जाता कोई।
bcci, हाँ चलिए, ये अच्छी बात है कि आपने ये सवाल उस समय नहीं पूछा जब अशोक गहलोत के पुत्र बने राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन।
हाँ, मैं देखिए सर ये मत करो कि आप दूसरा मत गिनवाओ ना, इस पे बताओ ना मेरे को।
सुन सुन तो लीजिए, अरे सुन तो, अरे भाई सुन तो लीजिए।
हाँ
राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन बनने के लिए जो पढ़ाई वैभव गहलोत ने की, वही पढ़ाई संभवतः jay shah जी ने की होगी।
वैभव गहलोत गलत थे, jay shah भी गलत करेंगे।
नहीं सुनिए, अब मुझे बताइए, मैं तो मानता हूँ कि वैभव गहलोत भी नहीं गलत थे। ये आपने मेरी बात का निष्कर्ष क्यों उठाया?
अच्छा
मेरी बात का निष्कर्ष ये नहीं था कि वैभव गहलोत गलत थे, मेरी बात का निष्कर्ष ये नहीं है कि राजीव शुक्ला गलत है।
<laughs> अच्छा हाँ पुराना ताल्लुकात है 2012।
नहीं नहीं, इसके लिए नहीं, जो कांग्रेस में अच्छे अच्छे लोगों की मैं हमेशा तारीफ करता हूँ, मेरी भी पार्टी के लोगों की तारीफ करे राहुल जी, ये हमारा जी।
नहीं मैं I am just I am just letting the हाँ राइट राइट वो आप करते हैं। हाँ नहीं वो आप करते हैं, वो आप करते हैं, वो आप करते हैं, वो आप करते हैं, बट वैसे बता रहा हूँ पुराने ताल्लुकात हैं। 2012 में जो है जब कांग्रेस ने जनार्दन द्विवेदी मीडिया हेड हुआ करते थे, तब शहजाद जी को जो है उत्तर प्रदेश की सोशल मीडिया टीम का हेड बनाया गया था, if I am not wrong.
मैं सोशल मीडिया के
और उसके बाद फिर वहीं से फिर राजीव शुक्ला क्या वो एसडी बन गए।
सोशल मीडिया की टीम का तो हेड नहीं था मैं, मैं वहाँ पे हम लोग हम लोगों ने एक छोटा सा वहाँ पे एक सेटअप किया था यूपी में 2012 के चुनाव के लिए।
हाँ क्या कुछ वो था सोशल मीडिया वॉर रूम का कुछ ऐसा यूपी में ना? हाँ हाँ हाँ
तो उस सेटअप का थोड़ा सा एक उस समय तो सोशल मीडिया जस्ट स्टार्ट हो रहा था भारत में नया नया।
हाँ
उस समय पे क्या था पता है आपको?
shehzad poonawalla नाम भी तब नया नया टॉसअप हो रहा था।
अच्छा, उस समय उस उस समय पे ये था कि एक जीबी डेटा की कीमत तीन सौ रुपये हुआ करती थी।
हाँ तब का दौर था वो।
आज मोदी जी ने नौ साढ़े नौ रुपये कर दिए तो हम लोग पूरा पूरा दिन जो है फ़िल्में देख रहे हैं, पूरा पूरा दिन टेक्नोलॉजी के माध्यम से यूपीआई ट्रांजैक्शन भी कर रहे हैं। तो आ, उस समय पर इतना सोशल मीडिया नहीं था व्यापक उसका विस्तार, आज ज़्यादा हुआ है, पर उस समय पर उसको शुरुआत करने के लिए मुझे वहाँ पे अवसर मिला था तो हमने किया।
तो जिस समय जीबी एक जीबी की रेट तीन सौ रुपये हुआ करती, तब से लेकर अब जब बहुत सारा जीबी ऐसी मिल जा रहा है, फ्री में ही कूपन ही इतने मिल जा रहे हैं। ये लंबा सफ़र शहजाद पूनावाला ने तय किया एक प्रवक्ता की शुरुआत से, और उसके बाद नेशनल स्पोक्स पर्सन कांग्रेस में भी रहे और वर्तमान में बीजेपी में है, बड़ी जिम्मेदारियाँ संभाल रहे हैं। आपने सुना, बीजेपी पक्का पक्ष रखते हैं, तमाम बड़े चैनल्स पर हमारे साथ भी जुड़े। बहुत बहुत शुक्रिया अदा मैं आपका करूँगा शहजाद भाई।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका News Tak का।
And I told him that हाँ this was not a interview, I interview नहीं रहा हुआ, जैसा कॉन्वर्सेशन था।
हाँ, इंटरव्यू जैसे लगा नहीं, कॉन्वर्जेशन की तरह लगा, दो मित्र बात कर रहे हैं उस प्रकार से लगा।
राइट,
थोड़ा आपने हमारी खिंचाई की तो हमने भी आपको उसी के साथ रिटर्न विथ केयर कर दिया आपको।
हाँ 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 बिल्कुल। And we welcome that and we thanks a lot Shehzad Poonawalla. Next interview with another someone who has the capability to influence people with his words, with his personality, and who also has a big future in Indian politics. Shehzad Poonawalla साहब।
जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।